Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, Hallelujah.
बहुत सुंदर वचन है। प्रभु कहते हैं कि तुम अपनी स्थिति पर विचार करो, तुम अपनी स्थिति पर विचार करो। तुम बहुत बोते हो लेकिन कम लुनते हो। तुम खाते हो लेकिन तृप्ति नहीं होती है। तुम कपड़ा पहनते हो लेकिन गर्मी महसूस नहीं होती है। तुम वेतन पाते हो और झोले में डालते हो, थैली में डालते हो, लेकिन उसमें छेद है। प्रभु कहते हैं ऐसा क्यों होता है तुम्हें नहीं मालूम? क्योंकि मेरा मंदिर टूटा फूटा पड़ा है। जहाँ तक ये हग्गाई नबी का ग्रंथ है, अध्याय एक वाक्य पाँच से, उस समय प्रभु जिस मंदिर के बारे में बोल रहे थे वो मंदिर है यरूशलेम मंदिर, टूटा फूटा पड़ा था। इसलिए हग्गाई से कहा कि जाओ पहाड़ी प्रदेश जाओ, लकड़ी बटोर लो और मंदिर को पुनः बनाओ। वचन में हम पढ़ते हैं कि हमारा शरीर भी मंदिर है, लेकिन आज मैं इस वचन को हमारे परिवारों से जोड़ना चाहता हूं। हमारा परिवार भी प्रभु का मंदिर है। हर एक परिवार, विश्वासी परिवार प्रभु का मंदिर है। कलीसिया हमें सिखाती है कि हर परिवार एक छोटी कलीसिया है, घरेलू कलीसिया। हर परिवार एक मंदिर है। लेकिन आज हमारे मंदिरों की स्थिति क्या है? हम अपने जीवन में बहुत तरक्की करना चाहते हैं, अच्छी नौकरी पाना चाहते हैं, ऊंचाइयाँ तक पहुँचना चाहते हैं, बहुत पैसा कमाना चाहते हैं, लेकिन आज प्रभु हम में से हर एक से ये बताना चाहते हैं कि तुम अपनी स्थिति पर विचार करो। तुम्हारे जीवन में जिन चीजों की तुमने उम्मीद रखी वो पूरी नहीं होती है। तुम परिश्रम करते हो और परिश्रम के अनुसार पारिश्रमिक नहीं मिलता है। ऐसा क्यों? क्योंकि मेरा मंदिर टूटा फूटा पड़ा है। मेरा मंदिर जो तुम्हारा परिवार है, तुम्हारा घर है, टूटा फूटा पड़ा है। पहले उसका निर्माण कर, तब मैं उसमें निवास करूँगा और तुम्हारी इच्छा के अनुसार तुम्हें सफलता मिलेगी।
सुसमाचारों में हम पढ़ते हैं कि प्रभु यीशु परिवारों में जाया करते थे। बहुत बहुत सुंदर बात है। अब बार बार पढ़ेंगे कि प्रभु यीशु अलग अलग परिवारों में जाते थे। बड़े मजे की बात है, यूहन्ना के सुसमाचार के अनुसार प्रभु यीशु का पहला चमत्कार आपको मालूम है कहां पे हुआ था? काना नगर में, कहां बाजार में? तो एक परिवार में, विवाह में भी नहीं, एक परिवार में हुई हुआ था। काना नगर के एक परिवार जहां पे विवाह चल रहा था, उस परिवार में प्रभु यीशु ने पहला चमत्कार प्रकट किया।
एक परिवार।
एक प्रतीक है। और वहां पे आपको पढ़ने को मिलेगा कि प्रभु यीशु भी वहां पर आमंत्रित थे। उस परिवार की कमी पूरी, कमी पूरी हुई क्योंकि प्रभु यीशु वहां पर विराजमान थे। इसी तरह सुसमाचार में हम पढ़ते हैं, जहां कहीं भी प्रभु जाते हैं, जिन जिन घरों में, वहां पर प्रभु चमत्कार प्रकट करते हैं। प्रभु जायरुस के घर पे गए और उसकी मरी हुई बेटी जिंदा हो गई। प्रभु लाजरुस के घर पे गए और लाजरुस के बहन और मार्था वो रो रहे थे, लेकिन उसका भाई जो मर चुका था जिंदा हो गया। प्रभु यीशु जक्केउस के घर पे गए और वहां पर प्रभु ने मुक्ति लाई। तो आज परिवारों के उद्धार की जरूरत है। आपको मालूम, जब प्रभु यीशु संसार का मुक्तिदाता इस संसार में आए तो कहां पे आए थे? एक परिवार में आए थे, किसी धर्मशाला में नहीं आए। लेकिन प्रभु यीशु एक परिवार में आए और मत्ती के सुसमाचार को आप पढ़ेंगे, वहां पर प्रभु यीशु की वंशावली दी गई है। ये वंशावली क्यों मत्ती ने लिख डाला? ये बताने के लिए कि प्रभु यीशु मसीह मानव इतिहास का हिस्सा बनकर एक गोत्र में, एक परिवार में जन्म लिए। एक परिवार में आकर मुक्तिदाता यीशु ने हमारे सामने एक बहुत बड़ा संदेश दिया है। वो संदेश क्या है? मुक्ति के कार्य को वह परिवार से शुरू करना चाहते थे और मुक्ति का कार्य परिवार से ही शुरू होना है। अगर परिवार का उद्धार हुआ तो लोगों का भी उद्धार हुआ। अगर परिवार का उद्धार नहीं हुआ तो लोगों का उद्धार नहीं हुआ, समाज का उद्धार नहीं हुआ, संसार का उद्धार नहीं हुआ। आज बहुत से माता-पिता, समाज के अधिकारी, कलीसिया के अधिकारी सभी बहुत परेशान हैं कि ये पीढ़ी कैसी पीढ़ी है, क्या करती है, हमारे बच्चों के साथ क्या हो रहा है। इस बात को वे भूल जाते हैं, यह पीढ़ी हमारे ही परिवार का उपज है, आसमान से नहीं टपका है।
तो आज हमें परिवार की ओर अपना ध्यान देने की जरूरत है। पहला सवाल यह है, परिवारों का उद्धार कैसा हो, कैसे हो, परिवारों का उद्धार कैसे होगा?